Hello friend, this is Preeti and welcome to R P classes. आज हम करेंगे एक्सरसाइज थ्री पॉइंट सेवन का फोर्थ क्वेश्चन, जिसमें कहता है कि एक कक्षा के विद्यार्थियों को पंक्तियों में खड़ा होना है। यदि पंक्ति में तीन विद्यार्थी अधिक होते तो एक पंक्ति कम होती, और यदि पंक्ति में तीन विद्यार्थी कम होते तो दो पंक्तियां अधिक बनती। कक्षा में विद्यार्थियों की टोटल संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन में आपको पता ही है कि जो हमसे पूछा जाता है हम सबसे पहले उसी को मानते हैं कि माना कक्षा में टोटल विद्यार्थियों की संख्या, ठीक है, यही मानते हैं। लेकिन क्या इस क्वेश्चन में हम ये डायरेक्ट नहीं मान सकते कि विद्यार्थियों की टोटल संख्या को हमने एक्स मान लिया है, वाई मान लिया है। ठीक है, इसको करने से पहले हम थोड़ा सा एक एग्जाम्पल लेंगे। ठीक है, माना एक कक्षा है, उसके विद्यार्थी खड़े हैं ये, ठीक है, यहाँ पे तीन पंक्तियां हैं, यहाँ पे कितनी पंक्तियां हैं, एक, दो और तीन, तीन पंक्तियां हैं। और एक पंक्ति में कितने कितने बच्चे हैं, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि एक पंक्ति में पांच बच्चे हैं और टोटल पंक्तियां कितनी हैं, तीन हैं। ठीक है, अगर हमें इनका निकालना है कि ये सारे के सारे विद्यार्थी कितने हैं तो हम कैसे निकालेंगे, एक पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या कितनी है और क्या है साथ में पंक्तियों की संख्या कितनी है। ठीक है ना, एक पंक्ति में विद्यार्थी की संख्या है माना पांच, गुणा करेंगे किससे, पंक्तियों से, पंक्तियों की संख्या कितनी है, तीन। ठीक है, इसका मतलब हमें पता लग गया कि टोटल विद्यार्थी जो है वो कितने हैं, पंद्रह है। ठीक है ना, ऐसे ही अगर हमें टोटल विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात करनी है तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि पंक्तियों की संख्या कितनी है और एक पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या कितनी है। ठीक है ना, दो बातें पता होनी चाहिए कि पंक्तियों की संख्या कितनी है और पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, एक पंक्ति में विद्यार्थी की संख्या कितनी है। अगर हमें ये दो बातें पता हैं तो हम उनको दोनों को मल्टीप्लाई करके आसानी से टोटल को विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, इन्होंने कहा है कि कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात कीजिए। अगर कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या ज्ञात करनी है तो उसके लिए हमें दो चीजें पहले पता होनी चाहिए, क्या कि पंक्तियों की संख्या कितनी है और एक पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या कितनी है। तो हल में सबसे पहले हम यही मानेंगे कि माना एक पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या कितनी मानेंगे हम, x, और पंक्तियों की संख्या, पंक्तियों की संख्या को हम मानेंगे y। ठीक है, कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या कैसे आ जाएगी, x गुणा में y। लिखेंगे यहाँ पे कि कक्षा में कक्षा में विद्यार्थियों की की संख्या x गुणा में y, ठीक है। इन दोनों को गुणा करेंगे तो जाके हमारे पास कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या आएगी, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि हमें x और y की वैल्यू निकालनी है मेन, ठीक है, उनको आपस में गुणा करना है, उससे हमारे पास कक्षा में टोटल विद्यार्थियों की संख्या आ जाएगी, ठीक है। अब ये x और y की वैल्यू निकालने के लिए हम दो समीकरण बनाएंगे। दो समीकरण हमारे पास दो केस से बनेगी, दो सिचुएशन इन्होंने दी हुई हैं, दो सिचुएशन से हम दो समीकरण बनाएंगे। उन समीकरणों को हम हल करके x और y के मान निकालेंगे, x और y के मान को हम आपस में गुणा करेंगे, वहां से हमारे पास कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या आ जाएगी, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम केस फर्स्ट की अगर बात करें, केस फर्स्ट में इन्होंने कहा है कि यदि पंक्ति में तीन विद्यार्थी अधिक होते, यानी कि x में प्लस किया, यानी कि विद्यार्थी की संख्या अगर प्लस होती, यानी कि x plus में तीन, ठीक है। और क्या कहा है, तो एक पंक्ति कम होती, पंक्ति क्या है, y है, तो इसका मतलब पंक्ति क्या होती, एक कम होती, यानी कि y minus में एक, ठीक है ना। तो अगर हम इनको लिखें, लिखने का क्या ढंग है, x plus में तीन और y minus के वन बराबर एक्स वाई, ठीक है। ये एक्स वाई क्या है, टोटल विद्यार्थियों की संख्या, ठीक है ना। जो इन्होंने कहा है वही हमने लिखा है, क्या कि ये पंक्ति में तीन विद्यार्थी अधिक होते, अधिक मैंने क्या हमने प्लस कर दिया, तो क्या होता, एक पंक्ति कम बनती, पंक्ति यानी ये y y में से एक कम कर दिया, ठीक है। और ये बराबर किसके है, टोटल विद्यार्थियों की संख्या के, ठीक है। ये हमें इनको करेंगे, हम ठीक से लिखेंगे तो क्या आएगा, एक्स वाई, इस x को इस वन से करेंगे माइनस के x, इस तीन को इस y से करेंगे प्लस के तीन वाई, इस तीन को इससे माइनस माइनस वन से करेंगे माइनस के तीन बराबर में क्या है एक्स वाई, एक्स वाई से एक्स वाई हुआ कैंसिल, बाकी क्या बचा माइनस के एक्स प्लस के तीन वाई, ये तीन उधर चला जाएगा बराबर से, तो ये प्लस का तीन हो जाएगा, इधर माइनस का तो इधर आके प्लस का हो गया, ये बन गई हम समीकरण नंबर एक, ठीक है। अब हम बात करेंगे केस सेकंड की, उसमें क्या है, उसमें क्या कहता है कि यदि पंक्ति में तीन विद्यार्थी कम होते, ठीक है, पंक्ति में क्या है, तीन विद्यार्थी कम होते, यानी कि x में से माइनस करना है तीन को, ठीक है, कम में में करते हैं माइनस और बढ़ाने में करते हैं प्लस, तो दो पंक्तियां अधिक बनती, ठीक है, ये दो पंक्तियां अधिक बनती यानी कि y plus दो होता, ठीक है ना, यही होगा। तो बराबर किसके है, एक्स वाई के। अब इनको करेंगे ठीक से लिखेंगे, x को y से करेंगे क्या आएगा एक्स वाई, इस x को इस दो से करेंगे क्या आएगा दो एक्स, इस माइनस के तीन को y से करेंगे माइनस के तीन वाई, इस माइनस के तीन को दो से करेंगे माइनस के तीन दूनी छः बराबर एक्स वाई, ठीक है। इस एक्स वाई से एक्स वाई हुआ कैंसिल, बाकी क्या बचा दो एक्स माइनस के तीन वाई, ये छः इधर माइनस का है उधर जाके किसका हो जाएगा प्लस का हो जाएगा, ये हमारे आगे समीकरण नंबर दो। अब इस समीकरण से और इस समीकरण से हमें x और y के मान निकालने हैं, वो हम कैसे निकालेंगे, वो हम निकालेंगे विलोपन विधि के द्वारा, ठीक है। हम यहाँ देख रहे हैं यहाँ भी तीन वाई है, यहाँ भी तीन वाई है, ये आपस में आसानी से कट जाएंगे, ठीक। लिखेंगे हम समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़ने पर, समीकरण एक तथा समीकरण दो को जोड़ने पर, ये समीकरण एक है यानी कि माइनस के x plus में तीन वाई बराबर में तीन, ये समीकरण दो है यानी कि दो एक्स माइनस में तीन वाई बराबर में क्या है छः, ठीक है। ये आपस में हुए कैंसिल, यहाँ क्या बचा, ये प्लस के हैं माइनस के हैं, प्लस माइनस माइनस, दो में से एक गए एक एक्स बचा यहाँ पे, और छः और तीन नौ, एक्स का मान कितना आ गया नौ। अब इस एक्स का मान नौ समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक हमारी ये है, यहाँ x की जगह क्या आ जाएगा नौ, वो भी किसके माइनस के नौ प्लस में तीन वाई बराबर में क्या है तीन, तीन वाई बराबर तीन, ये नौ इधर माइनस के हैं उधर आके प्लस के हो जाएंगे, प्लस के नौ, तीन वाई बराबर नौ और तीन कितना हुआ बारह, तो y बराबर बारह बटे तीन, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, यानी कि y का मान कितना है हमारे पास चार, x का मान कितना है हमारे पास नौ। विद्यार्थियों की टोटल संख्या, विद्यार्थियों की संख्या एक पंक्ति में विद्यार्थियों की संख्या x, यानी कि एक पंक्ति में नौ विद्यार्थी हैं, यानी x बराबर नौ है ना, तो इसका मतलब एक पंक्ति में विद्यार्थी कितने हैं नौ हैं, और पंक्तियों की टोटल संख्या कितनी है चार है, ठीक है। अगर हमें कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या निकालनी है, कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या अगर हमें निकालनी है तो क्या करना पड़ेगा हमें, x गुना में y, x क्या है हमारे पास नौ गुना में y क्या है हमारे पास चार, ठीक है, नौ चौके छत्तीस, ठीक है। इसका मतलब टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं क्लास में छत्तीस स्टूडेंट, ठीक है। क्या था इस क्वेश्चन में, इन्होंने कहा था कि एक कक्षा में विद्यार्थियों की टोटल संख्या हमें निकालनी है, ठीक है। अगर किसी मतलब एक क्लास के बच्चों को हमने लाइंस में खड़ा कर दिया और हमने कहा कि इनकी संख्या बतानी हमें विद्यार्थियों की टोटल संख्या कितनी है, तो संख्या निकालने के लिए हमें दो चीज़ें पता होनी चाहिए, एक तो पंक्तियां कितनी हैं और ऊपर से एक पंक्ति में विद्यार्थी कितने हैं, ठीक है। अगर टोटल संख्या निकालनी है तो हमें दो चीज़ें पता करनी पहले जरूरी है, ठीक है। उन्हीं को जो जो चीज़ें हमें पता करनी है उन्हीं को हम मानेंगे एक्स और वाई, ठीक है। उनको हमने एक्स वाई माना, कक्षा विद्यार्थियों की संख्या एक्स गुणा वाई हो जाएगी, ठीक। पहला केस में इन्होंने क्या कहा है कि पंक्ति में तीन विद्यार्थी अधिक होते हैं यानी कि एक्स प्लस तीन, और पंक्ति में एक तो एक पंक्ति कम हो जाती है यानी कि y minus एक, ये किसके बराबर है टोटल विद्यार्थियों की संख्या के, ठीक है। यहाँ अंदर मल्टीप्लाई करके हमने पहली समीकरण बना दी, ऐसे ही हम दूसरी समीकरण बनाएंगे। दोनों समीकरणों को सोल्व करके हमने x और y के मान निकाले। x और y के मान को हम कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या निकालने के लिए यहाँ रखेंगे, नौ गुणा चार नौ चौके छत्तीस, ठीक है। तो टोटल विद्यार्थियों की संख्या कितनी है हमारे पास छत्तीस, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। Thank you.